Students, आज एक brief review हम आपको देंगे मंगलायतन इन्यवस्टी के बारे में, चाहे आप इस इन्यवस्टी में किसी भी course में एड़ुशन लेने वाले हैं, चाहे regular mode में आप एड़ुशन लें, चाहे distance mode में आप एड़ुशन लें, या फिर आप online mode में इस इन्यवस्टी में एड़ु Students, हम अपने इस वीडियो में आपको proofs के साथ में दिखाएंगे, कि इस इन्यवस्टी को DEB ने, यानि कि distance education bureau ने, कौन-कौन से online courses को करवाने का approval दिया हुआ है, लेकिन इस से पहले हम चेक करते हैं, कि इन्यवस्टी की स्थापना कब हुई, और इसकी net grading क्या है, तो Students, इन् 2006 में as a state private university की रूप में, तब से लेके आज तक यानि की 2024 तक, इस इन्यवस्टी को लगातार approval मिलता रहा है, और इन्यवस्टी regular mode में लगातार काम करती रही है, Students, अगर हम इस इन्यवस्टी की net grading की बात करें, तो इस इन्यवस्टी को net A plus का grade 2023 में मिल गया था, उसके बाद ही इस इन्यवस्टी को online courses करवाने का और distance course करवाने का approval मिल गया था, तो चलिए चेक करते हैं कि इन्यवस्टी को 2024 में कौन-कौन से online courses को करवाने का approval है, जिनमें आप admission ले सकते हैं, तो उसके लिए हम जाते हैं DEB की website पर deb.ugc.ac.in, ये UGC की distance learning की और online learning की website है, जिस पर जाक कर सकते हैं, तो fourth number पर जुलाई 2024-25 की recent list update हुई है, तो 2024-25 के approval हम आपको चेक करवा रहे हैं, इस list के अंदर, ये list आ चुकी है, आपके सामने, अब आप इस list को stall करते हैं, और आपको ये state-wise list है students, तो आपको U में जाना है, U पर जाने के लिए हम आपको इसलिए border students, U से उत् पर देश के अंदर, आपको ये university मिल जाती है, 12 online courses करवाने का approval है, इसमें आप देख सकते है, academic year 2024-25, session beginning from October 2024, revised from July-August 2024, यानि कि जुलाई 2024-25 से लेके, जो session है, वो यही है, जो recent session है, जो approvals का, वो यही है, तो university को कौन-कौन से courses को करवाने का approval है, university को BBA करवाने का approval है, BCA करवाने का approval है, BA करवाने का approval है, university को MA in political science करवाने का approval है, university को MA in journalism and mass communication करवाने का approval है, university को MCA in mathematics करवाने का approval है, university को MA in English करवाने का approval है, में एजुकेशन करवाने का अप्रूवल है, इन्वस्टी को में पब्लिक एड करवाने का अप्रूवल है, इन्वस्टी को M.C.A. करवाने का अप्रूवल है, और लास्ट में इन्वस्टी को M.B.A. करवाने का अप्रूवल है, तो ये सभी ओनलाइन कोर्से करवाने का अप् लेबल नहीं है जिनको डिस्टेंस मोड से किया जा सकता है जैसे BSC, PCM या फिर ZVC, B-List का कोर्स, M-List का कोर्स तो स्टूडेंट्स B-List, M-List और BSC कोर्स भी आप इस निवस्टी से डिस्टेंस मोड से कर सकते हैं अगर आप इस निवस्टी में एडविशन लेना चाहते है और अगर आपको एडविशन के रिगार्डिंग कोई भी गाइडेंस चाहिए तो आप दिये हुए नमबर पर हमसे भी समपर कर सकते हैं